So hey guys welcome back your channel Vishwajeet classes. दोस्तों आज मैं बता दूं कि आज हम लोग बहुत ही ज़बरदस्त चैप्टर करने वाले हैं जिसका नाम है The Artist, और इसके राइटर के बारे में सब कुछ हम लोग ध्यान से जानेंगे, सीखेंगे। और आज का जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा सारी चीज़ को मैं बताऊंगा, एग्जाम में कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा है और कौन कौन पूछेगा। और तब वीडियो को अंत तक बने, आज आपको चित्रों के माध्यम द्वारा ऑब्जेक्टिव पढ़ने का मौका मिलेगा। चलिए स्टार्ट चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का शानदार एंड जानदार क्लासेस। तो दोस्तों बताना चाहेंगे कि वीडियो बहुत ही खास होने वाली है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है ना। इस क्वेश्चन आई मीन्स कहने का अर्थ ये भी है कि इस चैप्टर से पिछले बार भी क्वेश्चन पूछा गया, अगले बार भी पूछना है कि प्रबल संभावना है। तो बात करते हैं आज का, थोड़ा सा आप लोग नोटिस कर लीजिएगा, ये सारे लेखक का जन्म जो भी चीज़ें आप लोग यहाँ से देख पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों को तो धड़ाधड़ आप लोग या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो लिख लीजिए, ठीक है ना। जैसे भी हो आप इसको लिख लेना, ठीक है ना, याद कर लेना, ताकि ये बड़ी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव के तौर पे पूछा जा सकता है। तो बात करते हैं, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। तो देखिएगा और कुछ बातें मैं बताना चाहूँगा। आज का पहला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं लोग, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। तो कह रहे सिंगा नोया बिलोंग्स टू डैश, तो आपने शुरू में ही देखा था। जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें कि सिंगा नोया जो है कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। बिलोंग का मतलब कहाँ रहते हैं, कहाँ से आते हैं। ओके, फास्ट कमेंट कीजिए, फास्ट कमेंट कीजिए बॉस, क्या होगा, ठीक है। क्या वो ब्रिटेन वाला सही है, इंग्लैंड वाला सही है, या जापान वाला सही है, चाइना वाला सही है? आप मुझे कमेंट करके बताओ। चलिए आपने सही जवाब दिया, इसका right answer Japan, J for Japan, option B is right हो जाएगा, ठीक ना। तो आज का अगला क्वेश्चन कहते हैं, तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, Sebi is dash year old. वो सेबी नाम का लड़का था ना, इस कहानी का हीरो, मेन कैरेक्टर, वह कई साल का था, कितने साल का था? तो क्वेश्चन ये पूछना चाहते हैं आपसे कि वह कै साल का लड़का था जो सेबी इस कहानी The Artist के कहानी के वह मेन पात्र के रूप में था ना, वह कितने साल का था? तो आपने सही सुना और आपने सही देखा कि वो लड़का बारह साल का था, हंड्रेड परसेंट। ये क्वेश्चन इस बार एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन, बहुत ही शानदार और जानदार क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन दोस्तों बता दें दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है। आप बताइए, Sebi is passionately interested in dash. अरे सेबी को किस चीज़ में जुनून था भाई? पूरे पागलों की तरह उसी चीज़ को खोजना, पढ़ने जाता था छुट्टी टाइम में, बस एक गली से दूसरे गली तक ढूंढना इसको। तो क्या है जी, आप इसे देख रहे हो ना, गार्ड से, क्या है, गार्ड से, क्या है, गार्ड से। तो भाई इसमें कोई शक नहीं है, आप तो तस्वीर से भी आंसर बता सकते हो, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। इस बार एग्जाम है तो वीडियो को अंत तक देखना, नहीं तो डिजिटल बैंड बजाऊंगा। दूसरी बात, दूसरी बात ये है कि आपका लास्ट में टेस्ट होगा, जितना मैं पढ़ाऊंगा उन सारी चीज़ों को लास्ट में टेस्ट दिया जाएगा। और आप जल्द से जल्द, बच्चे एक बात जानते हो तुम बहुत गड़बड़ करते हो, आते हो चले जाते हो, यार करते हो क्या हो, एग्ज़ाम प्यारा नहीं है? अरे एग्ज़ाम से और पढ़ाई से बड़ा कौन सा काम होता है भाई। फोकस करो स्टडी पे, सारा चीज़ अभी कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा, समझ रहे हो ना। चलिए समझदार हो, वीडियो को अंत तक देख के जाना, आना ही तो क्लास, ऑनलाइन क्लास में आना ही मत, ठीक है ना। मैं तो सीधी सी भाषा में कहता हूँ, अगर तुम्हें रो-, पूरे वीडियो देखने नहीं मन है क्लास में मत एंट्री करना, क्योंकि मुझे क्लास नहीं दिखाना है, मुझे रिजल्ट दिखाना है बस, समझ रहे हो ना। चलिए बात करते हैं आगे की। तो चलिए एक और क्वेश्चन है, कह रहा है who is the main character, इस, uh, मेन कैरेक्टर कौन है भाई। तो अभी मैंने कई बार गाना गाया कि वो बेंजी है। आपको ये सर बेंजी कौन आ गया, तो बेंजी आप याद रखिएगा the earth का मेन कैरेक्टर। देखिए एक ऑब्जेक्टिव और भी याद कर लिया आप, एक चैप्टर मिलेगा the earth, the earth के मेन कैरेक्टर कौन है, बेंजी है। सेबी जो है आपका The Artist का मेन कैरेक्टर है। नानू काका जो है आपके ए पिंच ऑफ स्नफ के मेन कैरेक्टर है। तो देखो भाई तीन कैरेक्टर आपको दिख गए हैं जो मेन है और तीनों तीन चैप्टर से बिलोंग करते हैं, रिलेटेड करते हैं, ठीक है ना। तो इस बात को याद कर लेना है, भूलना नहीं है, ठीक है। तो बात करते हैं आज का बेहतर क्वेश्चन, बेहतर question, best question. Sebi lives in dash. Sebia जो है ना भाई, सेबी जो था वह किस टाउन में रहता था? अच्छा, क्या आपको ये सब देखकर कुछ अंदाज मिल रहा है? क्या कुछ अंदाज मिल रहा है आपको, क्या ये सब क्या है? तो आपने सही सुना, हार्बर सिटी में रहता था। हार्बर सिटी का मतलब होता है बंदरगाह, ठीक ना। बंदरगाह तो बताना नहीं ना पड़ेगा मुझे, नहीं नहीं नहीं, ये सब तो हो नहीं सकता है, ठीक है, आप लोग समझदार हैं। चलिए आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number six, one could cross that town in dash minutes. तो आपको पता है ना सेबी भी म, कितने मिनटों में इस गली से उस गली से, इस शहर से उस गली तक आर पार कर जाता था भाई। तो बताने का प्रयास करोगे तो आपके सामने बड़ा सा आंसर बॉक्स दिख रहा है ना, तो बताने की तो ज़रूरत है भी, कमेंट करते जाना आप, क्योंकि लिखने से बात बात क्वेश्चन दिमाग में वो फंस जाता है, मीन्स रिमाइंड हो जाता है, ठीक है ना। आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत अच्छा खास क्वेश्चन है भाई, बताना है आप लोगों ना, क्या बताओगे कि सर बताना ये है कि सेबी जो था, क्या था सेबी जो था, सेबी के बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस कर रहे हैं कि सेबी जो था ना, Sebi was still at school. तो भाई कौन से स्कूल में पढ़ता था, क्या मिडिल स्कूल में था, क्या प्राइमरी स्कूल में था, क्या प्ले स्कूल में था, क्या कॉन्वेंट स्कूल में था? तो मुझे जल्द से जल्द कमेंट कर इसका राइट आंसर क्या है। अगर आप एक नज़र दोहराओगे तो ये विद्यालय जो है ना, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, प्राइमरी स्कूल जापान, ठीक है ना। स्कूल कौन सा है? जापान का प्राइमरी स्कूल है जहाँ से भी स्टडी करता था। तो स्कूल क्या था? प्राइमरी स्कूल था। चलिए आपने सही जवाब दिया, इसमें कोई शक नहीं है, कोई शिकवा गिला नहीं है। अब बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन, तो आप लोगों को दिखाई दे रहा है सेबी फादर वर्कड, सेबी के पप्पा जी काम करते थे, कहाँ करते थे जी, किस शॉप में? तो आपको पता है ना जहाँ पे सब बनता है, फर्नीचर्स बनता है, उसे क्या बोलते हैं? बार्बर की दुकान बोलते हैं, वेजिटेबल की, ज्वेलरी की या कारपेंटर की। तो बताइए तो किसे बोलते हैं? तो आपने सही सुना कि इसको कारपेंटर की दुकान बोलते हैं। इसका राइट आंसर आपको दिमाग में लॉक हो ही गया होगा। आज की बात करते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है what is what is the currency of Japan. Japan की करेंसी क्या है? वाओ, क्या युआन है? भाई युआन तो चाइना का है, ठीक है ना। डॉलर तो आपको अमेरिका का पता है। और मुझे कमेंट करके बताओ कि लीरा जो है ना वह कहाँ की मुद्रा है, ठीक है ना। तो जापान की मुद्रा क्या हो जाएगी? एन हो जाएगी। क्या राइट आंसर हो जाएगा? एन हो जाएगा। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हो ये किसकी मुद्रा है? जापान की मुद्रा है, ठीक है ना। तो कमेंट करें और क्या मुद्रा है तो आप लोग देख भी रहे हैं, तो उसमें कोई शौक कोई डाउट की बात नहीं। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों का सारा डाउट यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा, कॉन्सेप्ट भी क्लियर है, ठीक है ना। आज की बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन। एक और बात जरूरी सूचना देना चाहूँगा, जिस बच्चे को जितने भी इंग्लिश का पीडीएफ है, पीडीएफ कि सर मुझे शुरू से यानी पार्ट वन से लेकर आपका ऑल चैप्टर का, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा, कहोगे कि सर क्या कहोगे सर, कह लो भाई पहले तुम ही कह लो, ठीक है ना। तो पहले बात ये थोड़ी सी, पहली बात तो ये क्या मजाक था। तो बात करें दोस्तों, दो बातें मैं आपसे कहना चाहूँगा, उसके बाद फिर सारे क्वेश्चन हम लोग करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। पहली बात कि इंग्लिश को जिसको भी पीडीएफ चाहिए ना कि सर पूरे चैप्टर का हमको पीडीएफ चाहिए, कैसे पीडीएफ चाहिए या नोट्स चाहिए, ठीक है ना। तो पूरे चैप्टर का पीडीएफ चाहिए, पूरे नोट्स चाहिए, इसका ऑब्जेक्टिव चाहिए, सब्जेक्टिव चाहिए, समरी चाहिए, लाइन एक्सप्लेनेशन चाहिए, सब कुछ, यानी टोटली सौ मार्क्स की आपको जो भी नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो भाई याद रखना, आप लोग, मैं एक नंबर दूंगा, उस नंबर पे जुड़ जाइए, ठीक है ना। और उस नंबर से जुड़ने के बाद आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा। उस नंबर से जुड़ने के बाद आपको करना क्या है, करना ये है कि पीडीएफ के लिए आपको कुछ पे कर करना पड़ेगा, यानी पे जम, जमा करना पड़ेगा, आई मीन्स उसको पे करना पड़ेगा उस पीडीएफ के लिए, क्योंकि आप जानते हो पीडीएफ को बनाना बड़ी मुश्किल काम है, टाइपिंग वगैरह वगैरह सब कुछ है। तो पीडीएफ के साथ साथ और भी नोट्स पड़े हुए हैं, ठीक है ना। तो मैं आपसे एक ही बात बोलूँगा, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा क्या मैं बोलने वाला हूँ, ठीक। तो आपका भी एग्ज़ाम का टाइमिंग जो है लगभग अभी टाइम है, इसमें तैयारी वारी सब करना भी है। तो जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख पा रहे हैं, मैं उनसे एक ही बात बोलूँगा कि आप मात्र देखिए, सारे पीडीएफ का चार्ज तो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन मैं आप लोगों को बात बोलूँगा इतने सस्ते में आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँगा, बशर्ते आप चाहोगे तो, पढ़ना चाहोगे, सीखना चाहोगे तो, ठीक है ना। तो क्या प्रोवाइड करा सकते हैं, तो प्रोवाइड ये करा सकते हैं कि आपको मेरे पे फ़ोन नंबर, ठीक है ना, सत्तर नौ सौ ग्यारह बाईस आठ सौ सत्तर नंबर नोट कीजिएगा, यही आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भी काम आएगा, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो और भी जितने भी नोट्स है दोस्तों, सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो बात करते हैं, आप बात समझ भी रहे हैं, ठीक है ना। तो ये नंबर ऑफिशियल नंबर है, आप ध्यान रखिएगा, इस पर कॉल मत कीजिएगा, ठीक है ना, इस पर क्योंकि कॉल नहीं लग सकता है, कॉल करने की प्रयास भी मत कीजिएगा। सत्तर नौ से ग्यारह बाईस आठ सौ सत्तर इस नंबर पे आप पे फ़ोन कर सकते हैं या फ़ोन पे जिसे हम लोग बोलते हैं कर सकते हैं, ठीक है ना। और तो और इसमें, इसमें और क्या है देखिएगा ध्यान से, थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा आपको। महज पूरे क्लास का नोट्स लेने के लिए, ऐसे तो मैंने इसका चार्ज करीब रखा था, ठीक है ना, दो सौ निन्यानवे रखा था चार्ज, ठीक है ना, दो सौ निन्यानवे चार्ज रखा था, लेकिन आप लोग को ऑफर चल रहा है मात्र जो है निन्यानवे, वो ठीक है ना, एक सौ निन्यानवे, ठीक है ना, मात्र एक सौ निन्यानवे रुपीज़ में आपको पूरा नोट्स मिल जाएगा। और जब तक आप 12th का एग्ज़ाम नहीं देते हो उतना ही में सारे नोट्स आपको फ्री में अवेलेबल कराए जाएंगे, बस मात्र दो सौ, सॉरी, एक सौ निन्यानवे का आपका ये चार्ज का है, ठीक है ना। और जितने नोट्स हैं आपको मिलते जाएंगे, उसमें कोई शक नहीं है। और तो और आप उससे तैयारी कर सकते हो, ठीक है।
ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऑब्जेक्टिव ही मिलेगा, आपको जो भी चाहिए वो सब मिल जाएगा। ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो, क्वेश्चन आंसर हो, और तो और समरी, लाइन एक्सप्लेनेशन सब कुछ मिल जाएगा ए टू जेड, ओके ना, जो एग्जाम में पूछता है। और एग्जाम में आने वाले सारे क्वेश्चन का नोट्स मिल सकते हैं जो भी वी आई क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। चलिए, तो कह रहे सिंघा नोया वाज ग्रेट, क्या थे भाई? तो क्या स्टोरी राइटर थे, क्या नोवेलिस्ट थे, क्या ड्रामाटिस्ट थे, क्या ए एंड बी दोनों थे? बताइए जल्द से जल्द कमेंट कीजिए राइट आंसर इसका क्या होगा। तो आपने सही जवाब किया कि सर स्टोरी राइटर भी थे और नोवेलिस्ट भी थे। गुड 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 गुड। आज का अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है जिसको हम लोग को समझना जरूरी है, ठीक है ना। सौ एन जापान करेंसी आर डैश इक्वल, तो भाई देखना सौ एन बराबर क्या होता है, एक एन होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ को भूलना नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which teacher catch Sebi in the dash classroom, यानी कौन सा शिक्षक जो है ना सेबी को क्लासरूम में पुलिस करते हुए पकड़ा था? तो भाई एथिक्स का था। कौन था? एथिक्स का था, ठीक है। अब आता है आज का अगला question, in how many how many cents did Sebi bought that special guard from the lady the lady. तो भाई उस, उस लेडी से सेबी ने कितने का, कितने टका का वो गार्ड लिया था, ठीक है ना, बताने का प्रयास कीजिएगा। तो भाई यहाँ पर आप सिक्के पर देख रहे हो क्या लिखा है, दस सेन लिखा हुआ है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप सही सुन रहे हो, ठीक ना। चलो आज का अगला क्वेश्चन बताने का प्रयास करोगे, What was Sebi doing with the guard when teacher catch him, जब उसको शिक्षक ने पकड़े थे तो वह गार्ड के साथ क्या कर रहा था, ठीक है ना। तो चलिए बताने का प्रयास कीजिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। क्या वो पेंटिंग कर रहा था, पॉलिश करता या चॉपिंग मतलब होता है काटना उसको पीस में बनाकर, ईटिंग माने खाना, समझते हो ना। तो बताइए वो कर क्या रहा था, जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है ना। तो आपने सही सुना कि सर पॉलिश, देखो यहाँ पर दिखाई दे रहा है ना, चलो ठीक, अच्छी बात है। देखो चित्र से ऑब्जेक्टिव याद करोगे या सब्जेक्टिव याद करोगे ना, ऐसा होगा ना कि आप भूल नहीं पाओगे। चित्र से हम लोग जो भी फिल्म देखते हैं, साउंड देखते हैं, उसके साउंड सुनते हैं, तो साउंड के साथ फिल्म देखते हैं तो बातें भूल नहीं पाते। इसी प्रकार चित्र यहाँ पर चित्रण किया गया है, ठीक है ना। तो बात करते हैं in which species of the guard mention in this chapter, यानी आप लोगों बात उस टाइम की कहानी के अनुसार कहा जाए तो उस टाइम में जापान में कौन सी गार्ड की प्रकार जो आई थी, टाइप्स आई थी, जो काफ़ी तहलका मचा रखी मचा रखी थी, ठीक है ना। क्या सिल्की गार्ड थी, बॉटल गार्ड था, या जो भी कैबलेस गार्ड था, या बैकिंग गार्ड था। चल से मुझे कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा। सब लोग सही जवाब दे रहे हैं भाई, इसमें डी कोई दिक्कत नहीं है। सभी लोग अच्छे से शेयर कर दो भाई। देखो और बात जान लो, मैं बताऊं रियलिटी, कम से कम और आप लोग भाई डेढ़ सौ सब्सक्राइबर को किसी न किसी प्रकार शेयर करके बढ़वा दो। जो बच्चे नए हैं ना वो कम से कम इस चीज़ पर फोकस करेंगे, ताकि मैं लाइव आऊँ और लाइव आकर आपका ग्रामर का जो पोर्शन है उसको लाइव पढ़ाऊँ, वो भी मज़े से पढ़ाऊँ, मज़ा आ जाएगा। इतनी गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपका जो ग्रामर का लेवल है ना, आप क्लास देखने के बाद आपको अंदाज मिल जाएगा कि सर जीरो से बिल्कुल आपको हीरो बना देंगे हम, यानी जीरो टू बिल्कुल एडवांस रहेगा। आप सीखोगे, जिस भाषा में सीखना चाहते हो ना उस भाषा में सीखोगे। प्रयास तो इतना करो कि बस पहले डेढ़ सौ कंप्लीट हो आपका, ठीक है ना। तो जल्द से जल्द जितना हो सके प्रयास कीजिए कि आप शेयर कीजिए, जितने भी मित्र हों, जितने भी बॉयज़ एंड गर्ल्स देख रहे हैं, अभी तक Subscribe नहीं किए तो कर लें। आज जितने भी नए दोस्त हैं सबके पास शेयर कर सकते हैं, सब लोग वीडियो देखें, कोई दिक्कत नहीं है, बस एग्जाम की तैयारी अच्छे से करें, ठीक है ना। वाओ क्या लुक है, नज़ारा है, इसको देखकर आप क्या सोचते हो भाई? कह रहा है the man who behaves like women is called, वह आदमी जो औरतों की तरह व्यवहार करता है उसे क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? ये तीनों पिक्चर में आपको कुछ समझ में आ रहा है क्या? ओहो, ये सारे के सारे क्या हैं, पुरुष ही हैं, लेकिन इनकी habits, talking style, smile style, everything is just like a girl. क्या कहते हैं जी? तो उसे हम क्या कहेंगे, इफी, या इसको क्या हम लोग बुली कहेंगे, गुलटन कहेंगे, फॉल्ट्रेट बोलेंगे, या इफिनेंट बोलेंगे, इफिमेंट जिसे हम लोग बोलते हैं। चलिए जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा। ऐसे लुक बेचारा, गलत बात है। आंसर जल्दी बताओ ना तो मारेंगे तुम लोग को डिजिटल बोर्ड पे, डिजिटल तरीके से बोर्ड तो वही है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा भाई। चलो कोई दिक्कत नहीं है, चलिए टेंशन लेने वाली बात नहीं है। एक बहुत ही अच्छी क्वेश्चन है, आप लोग देख रहे हो ना, तो लग रहा है कि कोई म्यूजिक व्यूजिक बता, बजा रही है ना, तो आप लोगों को तो आंसर समझ में आना चाहिए। कह रहा है नानी, नानी वासाबुशी जो है इस type of dash in Japan, ये क्या चीज़ है जापान में? तो भाई कुछ नहीं, अब क्या गार्ड है क्या, बता दो ज़रा। गेम है, डांस है या म्यूजिक है? तो जल्द से जल्द मुझे राइट आंसर कमेंट करें क्या होगा या क्या नहीं होगा, ठीक है। तो आपने सही सुना कि सर म्यूजिक होगा, इसमें कोई शक नहीं है, कोई डाउट है ही नहीं। तो डाउट नहीं है तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। आफ्टर स्नेचिंग, छीनने के बाद, Guard from SEBI, सेबी से गार्ड छीनने के बाद the ethics teacher gave the guard to dash. आखिरकार छीनने के बाद उसने किसको दे दिया था? याद रखिएगा, आप लोगों को तो कई बार बताया है कि गार्ड को छीनने के बाद टीचर ने किसको गार्ड दे दिया जी? क्या वो गेट कीपर को दिए थे, प्रिंसिपल को दिए थे, पोर्टर को दिए थे या ड्राइवर को दिए थे? जल्द से जल्द मुझे बताने का प्रयास करें किसको दिए थे। ऑप्शन बताइए ए बी सी डी। चलिए चलते हैं, क्वेश्चन बताने का प्रयास करें। किसी ने कहा कि यार क्या कहा, मैं तो एक बात आप लोगों को बोलूँगा मेरे दोस्त, एक बात याद रखना, जिंदगी तुम्हारी है, जिंदगी तुम्हारी है, और तुम्हारी जिंदगी में अगर प्यार का भूत चढ़ेगा तो दिल टूटेगा। इस तुम्हारी जिंदगी में अगर प्यार का भूत चढ़ेगा तो दिल टूटेगा, यदि सक्सेस का भूत चढ़ेगा तो बड़े-बड़े रिकॉर्ड टूटेगा। तो सफलता का भूत जो है, जुनून जो है, अपने अंग में, दिमाग में, पूरी बॉडी में लाइए और अच्छे से अच्छे रिकॉर्ड को तोड़ कर दिखाइए और उसे दिखाइए जो आपको हार देखना चाहता है, आप उसे जीत करके दिखाइए। चलिए, इसके लिए सभी लोग जो बच्चे लाइक नहीं किए वीडियो को लाइक करेंगे और चलते हैं आज का क्वेश्चन का आंसर। आप लोग सही जवाब दिए कि डी होगा सर, धुआंधार आंसर होगा इसका। To the whom did teachers complain, आखिरकार टीचर जो था ना किसको कंप्लेन किया? अबाउट सेवी, सेवी को लेकर, सेवी की जो जब उसको कैच किया ना, उसको क्या कहते हैं वो, तो अभी हम लोग पढ़े थे ना, गार्ड्स को कैच किया, छीन लिया था, स्कूल में पॉलिश कर रहा था बेचारा। तो सबसे पहले कंप्लेन जब वो गया ना सेवी घर, तो उसके पापा काम कहाँ करते हैं भाई, जल्दी से जल्द मुझे कमेंट करके बताएँ कि पापा उसके कहाँ काम करते हैं। दूसरी बात, जापान वाला राइटर जो है सिंगानोया, उनका जन्म कब हुआ, जल्द से जल्द मुझे कमेंट करके बताएँ इसका राइट आंसर क्या होगा। भीड़ जल्दी सभी लोग वीडियो को अंत तक देखना, अभी टेस्ट बाकी आप लोग का, ओके ना। चलिए, तो भाई उस समय उसके पापा जी कहाँ थे जी? कारपेंटर का दुकान में थे, तो तो है नहीं, अंकल की कोई चर्चा है नहीं, ब्रदर की कोई चर्चा नहीं, तो माँ आप लोग ऐसे भी तस्वीर में देख रहे हो ना, मत सोचना कि सेवी यही लड़का है, नहीं, आपको तस्वीर दिखाया गया है। चलिए, बहुत एक प्यारा सा क्वेश्चन आप लोग थोड़ा फोकस कीजिएगा। How many yens was guard sold finally, और जो लड़का 10 एन में, अब ज़रा सोचोगे कि 10 पैसा में, सॉरी सेन कहिएगा, 10 पैसा का, सपोज मान लीजिए इंडिया का सपोज मानते हैं उदाहरण के तौर पे अगर दस पैसा का वो खरीदा हुआ लौकी अगर आपको कहा जाए कि छः सौ दस सेन में खरीदा गया, कितना बेचा गया जी?
कल्पना आप सही कर रहे हो कि रुपया बेचा गया।
छः सौ एन में बेचा गया। तो पूछ रहा है कि फाइनली कितना बेचा गया था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आपने सही सुना और सही तस्वीर देखा, ठीक है। आज का अगला क्वेश्चन है, सेबी is now dash. सब छीनने के बाद, पीटने के बाद सेबी फिर भी किस में था जी, किस में बना लगा हुआ था? अटैच्ड था या इन्वॉल्व था या एंगेज था या इंग्रोस था? फिर वो, फिर भी वो मगन था किस चीज़ में जी? वही तस्वीर बनाने में, तस, पिक्चर बनाने में मगन था। अब आ जाओ भाई, टेस्ट है तुम लोगों का, ध्यान दीजिएगा, टेस्ट है आप लोगों का। चलिए थोड़ा सा just wait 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 wait, चलिए चलिए चलिए, ओके ओके ओके, चलिए राइट आंसर बताने का प्रयास कीजिए। क्वेश्चन नंबर एक से आप लोग का टेस्ट है, उसका नंबरिंग मैंने चेंज कर दिया ताकि उसका थोड़ा अलग तरीका हो। The artist का राइटर कौन है, जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें, जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें इसका राइटर कौन है और इसका जन्मदिन आई मीन्स जन्म कब हुआ था, इतनी बात कमेंट करें जल्द से जल्द। आप लोग सही सुन रहे हो, पाँच सेकंड का टाइम मिलता है। चलिए तो सही सुना आपने, कौन है भाई? सिंगा जी हैं। अगला क्वेश्चन, इनका जन्म कब होता है, जल्द से जल्द मुझे कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। मैं तो बताऊंगा नहीं, बिल्कुल नहीं। कमेंट करें दो नंबर का राइट आंसर क्या होगा जल्द से जल्द। क्या तिरासी, क्या बानवे, क्या पंद्रह बहत्तर है, क्या उन्नीस सौ नब्बे है? क्योंकि ऊपर में आपको शुरू शुरू में मैंने बोला था इस चीज़ को कुछ याद कर लो या लिख लो, क्योंकि आगे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है ना। चलिए जल्द से जल्द मुझे कमेंट कीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए चलिए बताने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। क्या कर रहे हो भाई तुम लोग, बताओ जल्द से जल्द कि राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। कुछ काम धाम तो अच्छे से कर, चलिए चलिए करिए जल्दी आंसर, सही बताया आप लोग, ठीक है ना। इसका भी आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग देखना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है ना। अब कह रहे Shinga Naoya is famous for dash. Shinga Naoya किसके लिए फेमस है जी भाई? तो सबको पता है, स्टोरी राइटर के रूप में फेमस है, शॉर्ट स्टोरी राइटर। शिंगा नोया किस सेंचुरी के कवि हैं? जल्द से जल्द मुझे बताने का प्रयास कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा। क्या इक्कीसवीं सदी के हैं, बीसवीं सदी के हैं, उन्नीसवीं सदी का है या सत्रहवीं सदी का है? चलिए मैं दो आपको ऑप्शन और काट देता हूँ, दो ऑप्शन मुझे बताने का प्रयास कीजिएगा। चलिए इसको मैं हटा देता हूँ और इसको भी हटा देता हूँ। आप तो कमेंट करो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्द से जल्द किया जाए, ठीक है। चलिए आप लोग जल्दी से मुझे कमेंट बताने बताएं इसका क्या होगा आंसर। चलिए वेट मैं कर रहा हूँ, I means waiting for your comments right answer. Shinga Naoya is dash writer. भाई सिंगा नोया कैसे राइटर थे? तो आपने सही सुना, कैसे थे? जापानीज, आई मीन्स कहाँ के राइटर थे? कोरियन, नेपाली, इंडियन, तो क्या थे भाई? कमेंट करो इसका राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड का टाइम है, तो आपने सही सुना, जापानी थे। गुड गुड गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं।
फास्ट कमेंट कीजिए भाई थोड़ा सा सब लोग। अच्छा Artist क्या है जी, क्या प्ले है, नाटक है, ऐसे है, ड्रामा है, स्टोरी है? जल्द से जल्द मुझे कमेंट करिए इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए चलिए बताइए जल्द से जल्द। इतने गर्मी में बैठ कर बनाना पड़ता है वीडियो, कल्पना नहीं कर सकते भाई। तो सही बात है कि इसका स्टोरी है, आप लोग याद रखिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और dash dash is a short story, इसमें से कह रहा है कौन सा शॉर्ट स्टोरी है, तो क्या देखिए इसमें कुछ अलग भी क्वेश्चन मिलेंगे आपको, कॉमन सेंस लगाना है। इंडियन थ्रू ट्रेवल साइज है, क्या यहाँ Indian Civilization है, क्या Artist है या मैरिज प्रपोजल है? तो आपने सही सुना कि सर Artist है। सेबी हॉबीज ऑफ डैश, सेबी का हॉबी क्या था? सीड्स को इकट्ठा करना, गार्ड्स को या टॉयज को या मैंगोज को। तो बताइए जल्द से जल्द मुझे कमेंट करो इसका राइट आंसर क्या हो। कमेंट फास्ट कीजिए, थोड़ा सा प्रैक्टिस का मतलब फास्ट होता है ना, क्योंकि आप लोग सब पढ़ चुके हैं। तो उसका क्या था, गार्ड्स में उसका बड़ा मतलब मन लगता था, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है ना। तो बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन की तरफ, ध्यान दीजिएगा सभी लोग कि Sebi hobbies of collecting gourds made for this teacher. तो आखिरकार मैं बताऊंगा कि सेबी की जो कलेक्शन था और उस पर टीचर ने क्या किया था, भाई प्राउड किया था, लाफ किया था, नहीं सरप्राइज था उसके लिए, बहुत एंग्री हुआ था, आपको पता ना उस स्कूल में पॉलिश वॉलिश करता था, इसकी वजह से उसको डांट पड़ जाती है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन मतलब बाहर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर आप लोग देख पा रहे हैं, जैसे कि ग्यारह नंबर तो बताना पड़ेगा क्या, यहीं पे है। कह रहा है कि Sebi's parents knew that he often to went to went out to buy. वो सेबी को यानी सभी के पेरेंट्स को पता है कि आखिर वो जाता कहाँ है, करता क्या है, तो क्या करने खरीदने जाता है जी, क्या उसको पेटोडस करनी होती है, मार्बल्स करनी होती है, गार्ड्स करनी है, टॉयज खरीदनी होती है क्या? तो आपने सही सुना है कि सर उसको गार्ड्स लेनी होती है, ठीक है ना। तो बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन के लिए, to my mind justice was one of the dash. तो मेरे अनुसार बात किया जाए ना भाई, तो बहुत अन्याय होती है उस सेबी के साथ, क्योंकि सेबी के पास कुछ कला होती है। ज़रा सोचो कि दस एन का, सॉरी सेन का गार्ड्स को उसने छः सौ इन बेचवा दिया, दिमाग ना है उसके पास, टैलेंट ही है, ठीक ना। कह रहा है one must admire to enhance qualities present the dash. तो किस चीज़ के यानी किस इंसान के प्रेजेंट टैलेंटी को उन्होंने शो किया है, तो एडल्ट आपने सही सुना। सेबी जो था किस शहर में रहता था भाई, बता दो नाम जल्द से जल्द मुझे, राइट आंसर क्या होगा, सेंट्रल, पोस्ट, रिमोट या हार्वर्ड। या स्पेलिंग को थोड़ा एथी हुआ है, आप लोग कंप्लीट कीजिएगा। तो इसका राइट आंसर आपने सही सुना और सही बताया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस कौन से स्कूल में पढ़ता था भाई बताओ जल्द से जल्द, पंद्रह नंबर क्वेश्चन में इसका राइट आंसर कौन सा होगा। कौन से स्कूल में पढ़ता था सेबी, प्राइमरी में था, कॉन्वेंट में था, प्राइवेट में था, गवर्नमेंट में था, कौन सा स्कूल था उसका? तो प्राइमरी स्कूल में था। उसके बाद कह रहा है उसके पापा जी, देखिए बॉल से at Sebi. तो उसके माने कौन है, उसमें बहुत सारे भड़क गए थे, एकदम टूट पड़े थे, तो उसमें कोई शक नहीं, उसके पापा जी उस पर टूट गए, लास्ट में भड़क गए थे, ठीक है ना, कि बेहुदा पढ़ता नहीं, ये नहीं वो नहीं, समझ रहे हो ना। सेबी फादर वर्क डैश अप, सेबी का पप्पा जी कहाँ काम करते थे? जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्द से जल्द फास्ट कमेंट करें, उंगली रुकनी नहीं चाहिए टाइपिंग से, ठीक ना। तो आपने सही सुना है कि सर कारपेंटर्स के शॉप पे। You are an idiot dash shouted, किसने चिल्लाया था कि तुम बहुत बड़े इडियट हो, तुम, तुम जैसे लड़कों का कोई भविष्य नहीं हो सकता है, ये किसने कहा था? टीचर, फादर या ऑफिसर या मदर ने कहा था। जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो आपने सही सुना कि सर टीचर ने ये बात कहा था, कौन सा टीचर था, कमेंट करें मुझे जस्ट अभी बताएँ, जल्द से बताएँ कि वह कौन सा टीचर था। ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके बढ़ते हैं आगे। The price of the five inch guards, भाई याद है ना फाइव इंच का गार्ड्स वही था ना, कितना में खरीदा था? टेन एन में, फाइव एन में, नाइन एन में या इलेवन एन में? थोड़ी सी इलेवन देखिए कंफ्यूजन कर देता है, थोड़ा सा आप एन से एन में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, वह टेन में ही खरीदा था, ठीक है ना। तो बात करते हैं आज का, वो कह रहे हैं ना dash was selling five inches guard, वो कौन आदमी था, कौन बुढ़ी थी, कौन क्या था, सॉरी बूढ़ी औरत थी जो, या लड़की थी या लड़का था, वो फाइव इंच का गार्ड बेचता था। क्या ओल्ड मैन था, ओल्ड लेडी थी, या बॉय था या गर्ल था? मुझे कमेंट करके बताएँ कि आखिरकार सेबी ने उस एन को, I mean दस एन में जो भी खरीदा था लौकी को फाइव इंच को कहाँ से लिया था। वो तो सही बात है, आपने सही सुना है कि वह ओल्ड लेडी ही थी, ठीक है ना। आज का अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बहुत ही जल्द, और पाँच से सात मिनट के क्लास से आप लोग लगे रहें, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, dash was selling the five inch guard, तो आप लोग पता है। The teacher become very dash with Sebi for neglecting his studies. कौन ऐसा इंसान है जो सेबी के मतलब बहुत भड़क जाता है, उसकी स्टडी भाई वो स्टडी पर ध्यान वो नहीं देता है ना, तो कौन है? तो वह टीचर हैं, वह क्या हो जाते हैं, बहुत एंग्री हो जाते हैं, ठीक है ना, एंग्री माने गुस्सेले हो जाते हैं। One day he was catch red handed in red handed by this teacher. वह एक दिन पकड़ा जाता है। वो कौन सा टीचर थे, इंग्लिश पढ़ा रहे थे नहीं, हिंदी पढ़ा रहे थे नहीं, केमिस्ट्री पढ़ा रहे थे नहीं, तो क्या होना चाहिए? तो आप तो सही सुन लिए। Sebi bought a dash inches guards from the old women. उस बूढ़ी औरत से वो कितने इंच का गार्ड्स को लिया था? जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें, और इसका आंसर तो मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है ना, अब बहुत बार सुन चुके हो, ठीक है ना। फिर से देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में क्या कहना चाहता है। Sebi was interested in dash, Sebi किस में इंटरेस्टेड था? जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें। बाईस और I mean चौबीस और तेईस और चौबीस का आंसर जल्द से जल्द मुझे कमेंट करें, इसका राइट आंसर क्या होगा। करिए जल्दी, फास्ट फास्ट फास्ट। सही सुना आपने, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गार्ड्स, ठीक है ना। तो बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन, देखिएगा बहुत ही अच्छी प्यारा सा क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन आप लोग सही सुना कि आज का पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, the courier dealer paid. Courier dealer को पोर्टर के लिए, माने पोर्टर जो आया था ना बेचने के लिए, तो उसको कितना देना पड़ा?
मैंने बताया था पोर्टर का यार दो तीन महीने में गरीबी और भी आ जाती है, बहुत परेशानी हो जाती है, तो सोचा क्यों ना इसी गार्ड को बेच दिया जाए। और वही गार्ड था जिसने टीचर ने उससे छीना था सेबी को, क्या करते हुए, पुलिस करते समय छीना था, वही गार्ड को उसने बेचने गया। तो बताइए पाँच इन में बिका था, बीस में बेचा था, तीस में बिका था, पचास इन में बेचा था, बताइए इस फास्ट आंसर में। तो आपने सही जवाब दिया कि सर पचास, तो राइट, राइट तो राइट है। सॉरी, जापानी वाज डैश सॉरी Sebi was a dash जापानी बॉयज। तो सेबी के कई साल का लड़का था जी, कैसा लड़का था बता दो जल्द से, कमेंट देखना चाहोगे लोग, सॉरी ऑप्शन, तो कहोगे सर ऑप्शन तो इसमें दिया भी है, तो क्या नो ऑप्शन, तो बारह साल का लड़का था भाई, इतना तो याद कर सकते हो। The teacher gave Sebi's confiscated guard to on old dash, जो मैंने छीना हुआ गार्ड था वो किसको दिया गया था, तो पोर्टर को दिया गया था, इसमें सही आंसर है। Sebi was fond of dash, यानी किस चीज़ का शौक था उसका, खिलौने का, गार्ड्स का या आर्ट्स का या नॉन ऑफ दिस का। तो आपने सही जवाब दिया कि सर गार्ड्स का हो शौक था उसका, ठीक है ना, तो इसमें कोई शक नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है भाई। एक बात फिर से मैं बोल दूंगा कि अभी आपको मैं बता दूं कि आपका ड्यूटी है कि जल्द से जल्द डेढ़ सौ सब्सक्राइबर को किसी प्रकार से कंप्लीट किया जाए, ताकि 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 मैं आपको जल्द से जल्द लाइव आकर आपको हर विषय को पढ़ा पाऊँ। आपकी हिंदी क्लास भी चला दिया जाएगा, ठीक है ना, आपकी इंग्लिश क्लास भी चला दिया जाएगा, और ज़्यादा आप चाहोगे तो आपकी बायोलॉजी और फिजिक्स की भी क्लासेस के लिए टीचर की व्यवस्था ऑलरेडी हो चुकी है, वो भी जस्ट इसी चैनल पे आपको क्लास देंगे 12th स्पेशल। ओके, तो ये पहले ड्यूटी है, आप लोग पूरा कीजिए, उसके बाद मैं आप लोगों को ड्यूटी पूरा करूँगा, ठीक है ना। तो बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन, आप सही देख रहे हो। Sebi was the dash character, तो भाई वह सेबी किस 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 चैप्टर का कैरेक्टर है, तो उसमें कोई शक नहीं Artist का ये भाई। तो Sebi father wanted to his son to be dash, वह चाहते थे कि सेबी जो है ना क्या करे, एक पढ़ा लिखा हुआ व्यक्ति बने, पढ़ा लिखा हुआ समझते हो ना, लिखा पढ़ा हुआ आदमी बड़े अच्छा बने, लेकिन सेबी तो आप समझ रहे हो ना। तो भाई आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और दोस्तों वीडियो को फुल सपोर्ट करें, शेयर करें, और जिसको भी पूरा पीडीएफ चाहिए तो महज मैंने आपको एक सौ निन्यानवे का चार्ज रखा है, जो आपको पूरे बारहवीं क्लास तक 12th का इंग्लिश का आपको नोट से लेकर जो भी चीज़ें आपको मिलता रहेगा, जो हेल्प चाहिए आपको मिलता रहेगा, ठीक है ना। चलिए तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।